पहेलियों पर आधारित कार्यक्रम आओ क्विज करें। आज की पहेली है एक पैर और ढेरों हाथ।
आज मौसी से बहुत बड़ी पहेली पूछेंगे। मौसी बता नहीं पाएँगी। बता देंगी। नहीं बता पाएँगी।
मौसी ने तो पहले वाला सवाल ही नहीं दिया, अब कौन सा देंगी?
बता देंगी। नहीं बता पाएँगी।
मौसी के लिए ये सवाल बहुत ही बड़ा है।
सॉरी है।
मुश्किल भी बहुत है।
हाँ बच्चों, क्या हो रहा है?
मौसी आ गई।
ओहो, नमस्ते नमस्ते।
मौसी।
कुछ खुसर पुसर चल रही है, मतलब कोई शैतानी आ रही है तुम लोगों के दिमाग में।
मौसी मैं आपसे पहेली पूछूँ?
अभी तो मैं आई हूँ, अभी मुझे बैठने तो दो, फिर पूछ लेना पहेली।
ठीक है बैठ जाओ।
बैठ जाओ बैठ जाओ।
बैठ जाऊँ?
हाँ।
अच्छा ठीक है, लो बैठ गई। हाँ
जिसमें मुश्किल से गिर जाते हैं उसमें निकल नहीं पाते वो क्या है? उससे से निकल नहीं जिसमें मुश्किल से गिर जाते पर निकल नहीं पाते वो क्या है?
है, इसमें मुश्किल से गिर जाते हैं पर निकल नहीं पाते। ये तो सच्ची में मुश्किल वाली बात हो गई भाई, मेरी तो अकल काम नहीं।
मुसीबत।
ओ मुसीबत। <laughs> बिल्कुल ठीक है, आसानी से गिर जाते, निकल नहीं पाते।
मेरे पास भी है।
<laughs>
मेरे पास भी है पहेली।
अच्छा तुम भी पूछो।
हाथ में लो तो हरा, मुँह पे डालो लाल, बताओ मेरे प्यारे लाल।
पान।
बिल्कुल सही।
<laughs> ठीक बताया ना? <laughs>
मेरी पहेली तो आप बता ही नहीं पाओगे।
अच्छा तुम भी पूछ लो, देखते हैं कितनी हिम्मत है तुम्हारे अंदर मौसी से मुश्किल पहेली पूछने की।
तो मेरी पहेली है,
हाँ जी पूछो पूछो, जल्दी से पूछो।
एक पैर और ढेरों हाथ, खड़ा मैं रहता हूँ दिन रात।
हैं? एक पैर और ढेरों हाथ, खड़ा मैं रहता हूँ दिन रात। ये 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 कोई रा, राक्षस है क्या? ओह, मैं तो डर गई भाई।
आगे सुनिए।
हाँ हाँ सुनाओ सुनाओ सुनाओ।
मौसी डर गई।
हाँ मौसी डर गई।
एक पैर और ढेरों हाथ, खड़ा मैं रहता हूँ दिन रात। सांस मैं लेता दुनिया जीती,
हैं? सांस मैं लेता हूँ और जीती दुनिया है। अच्छा आगे बोलो आगे।
सांस मैं लेता दुनिया जीती, मुझ पर चिड़ियों का घर साथ।
हम्म,
धूप में अपना बनाता खाना,
धूप में अपना बनाता खाना। हम्म,
हरा रंग है मुझको खास।
हरा रंग है मुझको खास। ठीक। हम्म
बादल से है मेरी दोस्ती,
हम्म, बादल से है मेरी दोस्ती, कुछ कुछ समझ में आ रहा है। हम्म,
रेगिस्तान ना आता पास।
बता दूं?
हाँ।
हाँ।
पक्की बात? सही जवाब दूँगी तो मुझे क्या मिलेगा? एक पारी पारी दोगे?
पारी। हाँ।
पक्का ना?
हाँ।
ये है पेड़। है ना? पेड़ ही है ना?
मौसी ने बता दिया मौसी ने बता दिया।
देखा, मौसी ने बता दिया ना। और क्या, तुम्हारी मौसी भी तुम्हारी तरह समझदार है, है ना?
मौसी आप सच बताइए आपको कैसे पता चला?
पता कैसे चला? भाई सच बताऊँ, पहले तो मैं थोड़ा सा परेशान हो गई थी। मुझे लगा शायद मैं तुम्हारी पहेली का जवाब नहीं दे पाऊँगी। कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था। हाँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। पर बाद में सोचा, हम्म, पेड़ का तना एक पैर हुआ जिस पर वो खड़ा रहता है, है ना?
बिल्कुल ठीक।
हम्म बिल्कुल ठीक।
फिर उसकी डालियाँ उसके ढेरों हाथ हो गए, ठीक?
हम्म बिल्कुल ठीक।
हाँ।
और चिड़िया पेड़ पर अपना घोंसला बनाती है, ठीक है ना?
हाँ।
हाँ।
हम्म,
पेड़ फूलों को लगाकर हमारी दुनिया सुंदर भी करते हैं।
क्या बात है, बहुत अच्छी बात है।
कहते हैं जब पेड़ सांस लेता है उससे ऑक्सीजन निकलती है।
हम्म।
और पेड़ पेड़ हवा भी जलाता है।
और उससे हम ज़िंदा रहते हैं। पेड़ों से ही हमें फल फूल मिलते हैं।
फल फूल।
और पेड़ों से ही हमें लकड़ियाँ मिलती है और दवाइयाँ मिलती है।
हम्म,
पेड़ों से ही तो
पेड़ों से ही खूब दवाइयाँ बनाते हैं।
पेड़ों से हरियाली होती है।
वेरी गुड।
पेड़ों से ही तो बादल की दोस्ती होती है।
हाँ, देखो एक पहेली से हमारा ज्ञान कितना बढ़ गया ना, है ना?
हाँ।
हमने कितनी सारी चीजें सीख ली छोटी सी पहेली के अंदर।
हमने अच्छी पहेली बनाई।
अच्छी पहेली बनाई ना।
बहुत अच्छी पहेली बनाई बच्चों, बहुत अच्छी पहेली बनाई। और देखो ना, सूरज के प्रकाश में पत्तियाँ खाना बनाती हैं, तब पेड़ ढेर सारी ऑक्सीजन छोड़ते हैं। और हमें जीने के लिए क्या चाहिए?
ऑक्सीजन।
ऑक्सीजन।
ऑक्सीजन। इस तरह पेड़ क्या करते हैं? हमारी मदद करते हैं। देखा, तुम्हारी मौसी को भी कितना कुछ पता है, मानते हो ना?
मौसी आप तो बहुत इंटेलिजेंट हो।
ओह, thank you, thank you, compliment के लिए थैंक यू सो मच.
जहाँ पर बहुत सारे पेड़ हो वहाँ पर रेगिस्तान नहीं बन पाता।
हाँ हाँ भाई, ये भी पता है तुम्हारी मौसी को। अब तुम्हारी मौसी हूँ तो इतनी बुद्धू तो नहीं होंगी ना मैं।
नहीं मौसी।
हाँ, इसीलिए तो कहते हैं खूब पेड़ लगाओ ताकि खूब हरियाली हो।
मैंने तो अपने घर में बहुत पौधे लगाए हैं।
बहुत अच्छी बात है,
और मेरे घर पे तुलसी और मनी प्लांट है।
वेरी गुड। तो मुझे ठीक से समझ में आ गई पहेली, मैं बताती हूँ, गलत बोलूं तो मुझे बता देना। पैर तना और डालियाँ हाथ,
पैर तना और डालियाँ हाथ,
पेड़ खड़ा रहता दिन रात,
पेड़ खड़ा रहता दिन रात,
सांस ये लेता,
सांस ये लेता।
दुनिया जीती।
दुनिया जीती।
इस पर चिड़ियों का घर साथ।
इस पर चिड़ियों का घर साथ।
धूप में खाना पेड़ बनाता।
धूप में खाना पेड़ बनाता।
हरा रंग है इसको खास।
हरा रंग है इसको खास।
बादल से है इसकी दोस्ती।
बादल से है इसकी दोस्ती।
रेगिस्तान ना आता पास।
रेगिस्तान ना आता पास।
रेगिस्तान ना आता पास।